विटामिन डी के पार्ट 1 वीडियो में हमने देखा था कि विटामिन डी क्या होता है, उसके क्या बेनिफिट्स होते हैं और उसकी डिफिशिएंसी से हमें क्या क्या प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ सकता है, जैसे कि बहुत से बोन प्रॉब्लम्स, बार बार इन्फेक्शन होना, प्रेगनेंसी कॉम्प्लिकेशंस और बहुत से कैंसर की रिस्क बढ़ जाती है। अगर ये वीडियो आपने नहीं देखी है तो इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप वहाँ चेक कर सकते हो। और आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं कि सनलाइट यानी कि सूरज की किरणों से हमारी बॉडी विटामिन डी कैसे बनाती है, नेचुरल फूड सोर्सेस और fortified food sources vitamin D के क्या है और विटामिन डी सप्लीमेंट्स क्या है और उसे हमें कब लेना चाहिए। अगर इस चैनल पर आप नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि ऐसे ही हेल्थ रिलेटेड ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच पाए। और इस वीडियो को आपको एंड तक ज़रूर देखना है क्योंकि इस वीडियो के एंड में मैं आपको शेयर करने वाली हूँ कि नॉर्मल विटामिन डी का ब्लड लेवल कितना होता है और उम्र के हिसाब से आपको विटामिन डी का डेली रिक्वायरमेंट कितना लेना चाहिए। तो चलिए चलते हैं आज की टॉपिक की तरफ। जैसे कि विटामिन डी के पार्ट 1 वीडियो में मैंने आपको बताया था कि विटामिन्स ये जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं ये हमारी बॉडी नहीं बना सकती है, ये हमें बाहर खाद्य पदार्थों यानी कि डाइट से लेना होता है। बट इसके लिए विटामिन डी ये एक एक्सेप्शन है जो कि हमारी बॉडी भी विटामिन डी बना सकती है। बहुत से लोगों को ये इन्फॉर्मेशन है कि सनलाइट से हमें विटामिन डी मिलता है, बट एक्चुअली विटामिन डी ये सनलाइट में प्रेजेंट नहीं होता है। जब भी हमारे स्किन में एक ना कोलेस्ट्रॉल होता है जिसका नाम है 7-डिहाइड्रो कोलेस्ट्रॉल, ये कोलेस्ट्रॉल सूरज के किरणों में से जो अल्ट्रावायलेट बी रेडिएशन होते हैं उनके कांटेक्ट में आता है तो एक मॉलिक्यूल बनता है जिसे हम विटामिन D3 यानी कि कोलेकैल्सिफेरॉल कहते हैं। ये विटामिन D3 liver में जाके एक ऑक्सीजन और हाइड्रोजन मॉलिक्यूल लेता है और बनाता है 25 हाइड्रोक्सी विटामिन डी जो कि inactive form of vitamin D है। फिर ये विटामिन डी किडनीज में जाके और एक ऑक्सीजन और हाइड्रोजन मॉलिक्यूल लेके 125 डाईहाइड्रोक्सी विटामिन डी बनाता है जिसे हम कैल्सिट्रियोल कहते हैं। और एक्चुअली कैल्सिट्रियोल ये active form of vitamin D होता है जो कि हमारे बॉडी के सब फंक्शंस अदा करता है और जिसे हम कॉमनली विटामिन डी कहते हैं। अगर आप रूटीनली आउटडोर काम करते हो या फिर सनलाइट के कांटेक्ट में आते हो तो आपको विटामिन डी डिफिशिएंसी होने का खतरा बहुत कम हो जाता है। पर अगर आपका जॉब प्रोफाइल ऑफिस में है या फिर आप रूटीनली सनस्क्रीन अपने स्किन पर अप्लाई करते हो तो आपको विटामिन डी डेफिशिएंसी का खतरा काफ़ी बढ़ जाता है। तो फिर भी आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका जॉब प्रोफाइल ऑफिस में है तो आप वीकली हफ्ते में कम से कम 2 या 3 बार सुबह की अर्ली मॉर्निंग धूप में 7 से 8 बजे के धूप में हाथों और पैरों की स्किन को एक्सपोज करके बैठ सकते हो और कम से कम आपको 15 से 20 मिनट स्किन को एक्सपोज करके बैठना है। फिर अगर आप रूटीनली धूप में नहीं बैठ पाते हो तो कुछ नेचुरल फूड सोर्सेस है यानी कि कुछ नेचुरल खाद्य पदार्थ है जिसमें विटामिन डी होता है, जैसे कि एग योक यानी कि अंडे का पीला भाग, फैटी फिशेस जैसे कि सैल्मन फिश, मैकरेल या फिर ट्यूना फिशेस, इसमें विटामिन डी होता है। फिर beef liver, cheese, butter, mushroom, इसमें विटामिन डी होता है। जो कुछ भी नाम मैंने अभी लिए हैं ये पूरे नॉन वेजिटेरियन फूड्स हैं, यानी कि vitamin D deficiency mainly vegetarian लोगों में आमतौर पर देखी जाती है। पर जो वेजिटेरियन लोग हैं उनको भी डरने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ये चीज़ें नहीं खाते हो तो कुछ फोर्टिफाइड फूड्स है या फिर विटामिन डी सप्लीमेंट्स है, आप वो ले सकते हो। सो अब ये फोर्टिफाइड फूड्स क्या होते हैं? फोर्टिफाइड फूड्स मतलब जो खाद्य पदार्थ है जिनमें नेचुरली तो विटामिन डी प्रेजेंट नहीं होता है, बट एडिशनल हम विटामिन डी मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज उसमें ऐड करते हैं, जैसे कि ब्रेकफास्ट स्नैक्स, जैसे कि cereals, oats, orange juices, milk, soya milk, margarine या फिर वनस्पति घी और योगर्ट यानी कि दही में भी विटामिन डी ऐड किया जाता है। फिर अगर आपको विटामिन डी डिफिशिएंसी के सिम्टम्स यानी कि लक्षण अगर दिखाई दे रहे हैं, जो कि हमने पार्ट 1 वीडियो में देखे थे, तो अगर ये लक्षण आपको दिखाई दे रहे हैं तो आपको फैमिली डॉक्टर या आपके गायनेकोलॉजिस्ट को कंसल्ट करना चाहिए और उनको अगर लगता है तो वो आपके vitamin D level, blood levels check कर सकते हैं। नॉर्मल जो विटामिन डी का ब्लड लेवल होता है वो 50 to 125 nanomoles पर लीटर इतना होता है, या फिर 20 to 50 nanogram पर मिलीलीटर इतना हो सकता है। फिर जो डेली रिक्वायरमेंट होता है विटामिन डी का वो एज के हिसाब से वेरी होता है, यानी कि 0 to 1 year of age group में जो डेली रिक्वायरमेंट विटामिन डी का होता है वो 400 international unit, 1 to 70 years of age group में 600 इंटरनेशनल यूनिट और above 70 years of age group में 800 इंटरनेशनल यूनिट इतना हो जाता है। फिर प्रेगनेंसी या लैक्टेशन में जो विटामिन डी का रिक्वायरमेंट है वो 600 इंटरनेशनल यूनिट इतना होता है। सो अगर आपके डॉक्टर को विटामिन डी डिफिशिएंसी आपके डॉक्टर अगर सस्पेक्ट कर रहे हैं तो आपको कैल्शियम के साथ साथ विटामिन डी भी प्रिस्क्राइब किया जाएगा। बहुत से विटामिन डी सप्लीमेंट्स जो होते हैं उनमें अलग अलग विटामिन डी होता है, जैसे कि 200, 400, 600, 1000 या फिर 2000 इंटरनेशनल यूनिट इतना भी विटामिन डी हो सकता है। फिर कुछ विटामिन डी के सैचेट्स होते हैं, यानी कि उसमें ग्रैन्युलर फॉर्म में विटामिन डी होता है, जो वीकली बेसिस पे आपके डॉक्टर आपको एडवाइस कर सकते हैं, यानी कि हफ्ते में एक बार वो सैचेट लेना होता है, जो कि 60,000 इंटरनेशनल यूनिट इतना विटामिन डी उसमें होता है। फिर कुछ पीडियाट्रिशियन यानी कि बच्चों के डॉक्टर आपके बच्चे को विटामिन डी ड्रॉप्स भी प्रिस्क्राइब करते हैं ताकि विटामिन डी डेफिशिएंसी बच्चों में ना हो और रिकेट्स जैसे बीमारी से वो बच पाए। पार्ट 1 और part 2 video of vitamin D में हमें ये पता चला है कि विटामिन डी ये हमारे बॉडी के लिए प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट विटामिन डी है। कैल्शियम का प्रॉपर फंक्शनिंग अगर बॉडी में होना है तो विटामिन डी की ज़रूरत होती है। और आज के वीडियो में हमने देखा कि विटामिन डी सनलाइट यानी कि सूरज की किरणों से हमारी बॉडी कैसे बनाती है, natural food sources, fortified food sources और विटामिन डी सप्लीमेंट्स क्या होते हैं।
अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और आपके फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में इसे ज़रूर शेयर कीजिए ताकि वो भी इस जानकारी का फ़ायदा उठा सके। और ऐसे ही हेल्थ रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साथ ही में बेल बटन दबाना न भूलें ताकि जब भी वीडियो अपलोड होगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा।